इस सेशन में हम अपने पिछले सेशन में जो बात शुरू की थी उसी को कंटिन्यू करेंगे और मल्टीपल चॉइस आइटम्स के कुछ और यूजेस जो हैं उसकी बात करते हैं। मल्टीपल चॉइस आइटम्स हम टर्मिनोलॉजीज़ के नॉलेज को चेक करने के अलावा स्पेसिफिक फैक्ट्स के नॉलेज को चेक करने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लोग इसको किस काम के लिए बना, जो हम सिलेबस पढ़ाते हैं ना स्कूल के अंदर, उसका बहुत सारा हिस्सा अगर आप देखें तो बहुत स्पेसिफिक किस्म के फैक्ट्स, लोगों के नाम या कुछ सालों के बारे में बताया जाता है, कुछ इन्वेंशंस के नाम बताए जाते हैं, मुख्तलिफ़ तरह के स्पेसिफिक फैक्ट्स जो हैं वो हम अपनी पढ़ाई में बच्चों को सिखाते हैं, जिनका ताल्लुक़ ज़्यादातर मेमोराइजेशन से होता है या सीक्वेंस के साथ होता है, तरतीब के साथ होता है इन चीज़ों का ताल्लुक़। सो, लेकिन ये बुनियादी फैक्ट बड़े इम्पोर्टेंस रखते हैं किसी भी तरह की हायर ऑर्डर लर्निंग के आगे चलने के लिए। यानी अगर मुझे बुनियादी फैक्ट्स ना याद हों, स्पेसिफिक फैक्ट्स का पता ना हो, तो उस पे बुनियाद किया जाने वाला हायर ऑर्डर नॉलेज जो है या हायर ऑर्डर लर्निंग जो है वो मेरे लिए करना मुश्किल है। सो इनको चेक करना बड़ा अहमियत रखता है असेसमेंट में कि हम स्टूडेंट्स ने हमारे बताए हुए स्पेसिफिक फैक्ट्स को किस हद तक समझ लिया या याद कर लिया, ये चेक कर लेते हैं हम इसके ज़रिए से। ऐसा करने के लिए अब देखिए कि MCQs में फोकस क्या होगा, यानी जब मुझे चेक करना हो हु, what, when, where, इन चीज़ों को चेक करना हो ना कि कोई चीज़ मैंने पढ़ाई तो वो किसने किया था, क्या किया था, कब किया था, किस जगह ये हुआ था। अगर मुझे इस तरह की इंफॉर्मेशन चेक करनी हो स्टूडेंट ने लर्न की है या नहीं, तो उस सूरत में MCQs आपके पास अवेलेबल ऑप्शंस में से एक ऑप्शन है। मिसाल के तौर पे मैं आपको दो तीन सवाल दिखाता हूँ जिसमें हमने स्पेसिफिक फैक्ट्स को चेक किया। मसलन ये सवाल जैसे आपके सामने स्लाइड पे है, who was first astronaut to land on moon. सबसे पहले चांद पे कौन सा एस्ट्रोनॉट जो है वो उतरा। इसके नीचे तीन नाम दिए गए हैं, इनमें से एक दुरुस्त नाम है, आपने दुरुस्त नाम का इंतखाब करना है। देखिए इसमें से दुरुस्त नाम नील आर्मस्ट्रॉन्ग का है। सो ये एक स्पेसिफिक पीस ऑफ नॉलेज है जो कि जिसका जानना अपनी जगह अहमियत रखता है। सो ये असेसमेंट के दौरान इस तरह से पूछा जा सकता है। इसी तरह ये एक और सवाल है आपके सामने, what was the name of space shuttle that landed on the moon.
सो, कौन सी स्पेस शटल सबसे पहले मून के ऊपर जिसने लैंड किया था? तो उसके नीचे फिर चार जवाब दिए गए हैं। इन जवाबों में से भी एक जवाब जो है वो दुरुस्त है और उसका इंतखाब आपने करना है। और फिर वही बात मैं रिपीट करूँगा कि ये एक स्पेसिफिक फैक्ट है जिसको जिसका मेमोराइज़ करना बहुत सारे इसके आगे आने वाले नॉलेज के लिए बुनियाद का काम करता है। सो, इसमें अपोलो जो थी आप सब जानते हैं कि ये स्पेस शटल थी पहली जो मून पे जिसने लैंड किया। इसी तरह अब सालों के मामले में ईयर्स टाइमिंग के बारे में बात करनी हो तो when did first man landed on the moon, पहला आदमी कब मून पे उतरा था? तो उसके लिए साल दिए गए कि इन सालों में से कौन सा दुरुस्त है। 1962, 66, देखें एक तरतीब से लिखे हुए हैं, 62 फिर 66 फिर 67 फिर 69, इनमें से एक फैक्चुअली दुरुस्त जवाब है। सो आपने उसका इंतखाब करना है और आपकी स्लाइड पे जैसे नज़र आ रहा है कि 1969 इसका दुरुस्त जवाब है। सो ये चंद मिसालें थीं जिनके ज़रिए से हमने MCQs का इस्तेमाल करते हुए, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस का इस्तेमाल करते हुए स्टूडेंट का जो नॉलेज है अबाउट स्पेसिफिक टर्मिनोलॉजीज़ ये हम चेक करना चाह रहे होते हैं। और ये नॉलेज बेशक मेमोरी बेस्ड होता है, लेकिन ये अपने तौर पे इसलिए अहम है इसका चेक करना कि ये बुनियाद बनता है बहुत सारे हायर ऑर्डर लर्निंग की।